एक ऐसी नदी जिसकी विसालता के कारण उसकी तुलना नील और अमेजन नदी से की जाती है जो चीन, भारत और बांगलादेश के जीवन को जोरती है जिसे पूर्वत्तर भारत की जीवन रेखाती कहा जाता है इस विसाल नदी का नाम है ब्रहमपुत नदी यह नदी तिब्बत में मांसरवर जील से 60 किलोमीटर दूर तथा समुंदर तल से 53 मीटर की उंचाई पर चेमा यूंडूं गलेशियर से निकलती है इस नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है और यह पूर की ओर बहते हुए अवनाचल परदेश से भारत में एंटर करती है और अवनाचल परदेश में नमचा बर्बा परवस से भारत में एंटर करती है इस नदी को अवनाचल प्रदेश में दिहांग नदी के नाम से जाना जाता है दिहांग नदी जब असम तक बहती है तो लोहित और दिवांग नामक नदियां सदिया के पास आकर मिल जाती है जब ये दो नदी आकर मिलती हैं तो दिहांग नदी का नाम ब्रहमपुत नदी पढ़ता है असम में ही इसकी कुछ साहक नदी आकर मिलती हैं जैसे सुबन सिरी, कमांग, मानस, संकोस और तीस्ता जैसी साहक नदी मिलती है जो संकोष नदी है वो भूटान से आकर मिलती है और तीस्ता नदी सिक्किम से आकर मिलती है इस तरीके से ब्रहंपुत नदी सदिया से लेकर धूबरी तक पश्शिम की ओर बैती है जब ये पश्शिम की ओर बैती है तो आपने तीन पारियों के नाम सुने होंगे इन तीन पाड़ियों के नाम हो गारो खासी और जैनी जो आपकी गारो पाली हो उसी के पास में धुबरी नामक इस्थान से ब्रहंपुत नदी बांगला देश में अंटर करती है जब बांगला देश में अंटर करती है तो इसका नाम जमना नदी पढ़ता है जमना नदी जब आगे बहती है तो भारत से गंगा नामक नदी आकर जमना नदी में मिल जाती है जब गंगा और जमना नदी आपस में मिलती है तो इसका नाम पदमा पड़ता है जब पदमा नदी आगे बहती है तो पदमा नदी में मेगना नामक नदी आकर मिल जाती है जब मेगना नदी आक सबसे बड़ा डैल्टा है वह आपका सुंदरवन डैल्टा उससे कंदेशत है तो इस तरीके से हम गोंधेश के बहुते हैं इसे प्तम जमना कहते हैं मद्य भाग में पद्मा कहते हैं और निचले भाग में इसे मेगना के नाम से जाना जाता है ब्रहंपुत नदी पर असम में विश्व का सबसे बड़ा नदी दीप है जिसका नाम मांजूली दीप है इस तरीके से जब हमने देखा था कि लोहित और आपकी जो दिभांग नदी आकर असम में मिलती है तो वहाँ पर एक पुल बनाया गया है जिसका नाम है धोला सब्यापुल तो जो ढोला सभिया पुल है वो ब्रहमपुत नदी की साहज नदी लोहित नदी पर बनाया गया है और जो भारत का सबसे लंबा नदी पुल है और जिसकी लंबाई 9.15 किलो मीटर है 2016 में तिब्बत के जांगमू इलाखे में चीन में ब्रहमपुत नदी पर एक डैम पनाया है इस डैम की उचाई 116 मीटर है और यह भारत की सीमा से 5.5 किलो मीटर की दूरी पर है जिसे वाटर बम के नाम से जाना जाता है यह तिब्बत में सबसे उचा और सबसे बड़ा हाइट्रो पावर पोजट है जिसकी सुरुवाद 2009 में हुई थी और जो बनकर 2016 में तयार हुआ है अगर चाईना ने इस डैम को खोल दिया तो जो भारत के 7 sister of east के नाम से जाने जाएंगे वो सातों के सातों राज्य बह सकते हैं इसलिए इसे hydro जो पावर पोजेक्ट है जो आपका ब्रहमपुत नदी पर बनाया गया है इसे water bump के नाम से जाना जाता है तो इस तरीके से हमने देखा है कि जो ब्रहमपुत नदी है वो आपके तिब्बत में चेमा यूंडूं गलेशेर से निकल कर बंगाल की खाड़ी में सुन्दरवन डेल्टा बनाते हुए गिर जाती है